कि Haj 미 आज हमें जोइन स्केह लिए देखेंगे इसलिए मेरे पास दो डेपल्स है Employee details और department table तो डेपल से इसमें तो employee ID Employee Name Employee Society department ID ये तो employee कि a employee details में यह यश्त एंप्लॉ loyal details table में है और और दूशाऄल है m department table में उसमें तो तेखेंगे सेलेक्ट स्टार रम डिपार्टमेंट देखो इसमें तो डिपार्टमेंट आईडी और डिपार्टमेंट नेम है यह दोनों कॉलम्स है इसमें डिपार्टमेंट टेबल में यह दोनों टेपल्स में सेलेक्ट करना है हमें डेटा सेलेक्ट करने के हम जॉइन्स उसका देते हैं joint हो तो the different types of joints है इस में तो inner joint है और left outer joint left outer joint है और right outer joint है है और right outer पूरा रोस को सेलेक्ट करता है कोई किसी के दोनों में टेबल में मैच हो तो पूरा डेटा सेलेक्ट करते हैं इसलिए हमें एक एक्जांपल देखते हैं सेलेक्ट सेलेक्ट स्टार फुए इस फ्रुम् एमप्लॉय डिटैल डिटेल्स इनक छाइण हमें इनने जॉयं के इसम मल्कjutल्येख क्या एदिक इन ज्रयर्ट लिए है ओ न जॉयंद और 词पट्मंट और उसका column करना है यहां department id यह department table में और employee details में department id दोनों का relation है मतलब ओ दोनों foreign की का department id यहां का department id है यह foreign की है उसका department table का इसलिए हम जॉइंट कर सकते हैं और किसमें हमें जॉइंट करना है डिपार्टमेंट आइडी के लिए इसलिए तो उन्हों स्पेसिफिक करना है मतलब Employee Details .deptid is equal to डिपार्टमेंट उसको स्पेसिफिक करना है किस किस का डिपार्टमेंट आइडी है आइसा जॉइंट करना रहता है Select Start From अभी एक्जिउट के आ तो देखो पूरा डिपार्टमेंट दोनों टेबल जॉइंट होके हमें डेटा रेट्री हुआ है मतलब पूरा दस देखो 10 रोस आया है मतलब इसका डिपार्टमेंट आइडी और डिपार्टमेंट आइडी इसका इसका दोनों का आया है मैच हुआ उसका ही आया दोनों टेबल में मैच हुआ तो ही आता है इनन जॉइंग में देखा अभी अभी ऐसा दो डिपार्टमेंट आइडी आया है या ऐसा इसलिए वो नहीं चाहिए तो हमको ऐसा बिना करके उसका कोलम नेम्स देना है Employee ID, Employee Name, Employee Salary, Employee Details का .Dept ID, ऐसा Table Specify करना है, क्योंकि Department Table में ही है, Department Name का, ऐसा Specify किया तो देखा, अभी Department ID जो दो आया है, ऐसा नहीं आता है, सेलेक्ट करके Execute किया, तो हम देखा, अभी Department ID और यह Department ID तो Employee Details का टेबल से आया है, और यह तो Department Table से आया है, हमें यहां Specify कली देखा, अभी दिया है Specify किस टेबल कांफीजन नहीं होना चाहिए, इसलिए किस टेबल में क्या कॉलम सेलेक्ट करना है, यह रहा एक Inner Join होता है, ऐसा Inner Join दे सकते हैं, और इसमें रेट्रिव करके और भी फिल्ट्रेशन कर सकते हैं, लाइक कैसा होता है, यहां देखो Department ID यही दे रही हूं, और इसके पर सब्वाइब हूं अ यंद्ड यो और डेपार्ट में टॉर्ट्रम का दिपार्ट्म automobilehos pross कि यह वक Dr. इसकते डेटा सिर वही उसका ही चाहिए मापको सेलेक्ट क्या है और एग्निट qué देखो को डिपार्मेंट ऐसा फिल्ट्रेशन के लिए ऐसा यूज़ कर सकते हैं और भी लाइक इस दोनों होके मतलब यहां तक फिनिश होके और कंडिशन चिक कर रहे हैं क्या डिपार्मेंट ऐडिये चार है या नहीं है यह दोनों कंडिशन सैटिस्फ़ाय हुआ तो यह हमको रेट कर सकते हैं lifetime अफैनलाइफ n अ और सेलट किया तो हमां यहां यह दिपार्मेंट आडी ऑर्डर में 120 स चाहिए तो यहां क्या कर सकते हैं में order by order by and department dot dpt id equal to id dpt id in descending order मुझको descending order में चाहिए अभी इसलेक किया देखो अभी descending order 4-3 देखो department id से हमें descending order चाहिए नहीं तो हमें अभी ascending order चाहिए तो ASC ऐसा ascending order में रख सकते हैं देखा अभी तो ascending order में आया ऐसा हमें order कर सकते हैं इंेर जॉइट करके उसके पाग सकते सार्ड में चौहिए वह समृता आता हैं यह रहा इनेर जॉइने और रूसा क्या है लेफ्ट पूट जॉइं najwię E ouvtt Miguel का पूरा पूरा रोस हमको देता है और हैं है है कि यह पोश्या करने मैं माच होता है वह सब देताossman अभी देखेंगे हमें left auto join कैसा हो जाता है हम यह order पर इकलोस निकाल रही हूं इनर जोई निकाल के left join कर रही हूं अभी देखते हैं क्या पहले हम दोनों टेबल का क्या output आया है देखते हैं है ओके देखो अभी हमें क्या है पहले left table में 12 कॉलम से देखो 12 कॉलम से और उसका डिपार्टमेंट आइडिस नहीं है और दूसरा यह यह राइट टेबल में क्या है पूरा 6 कॉलम्स 6 रो से मगर यह 56 तो हमें डिपार्टमेंट आइडिस यहां employees कोई नहीं है इसमें इसलिए यह ऐसा हमें data entry क्या है अभी उससे हमें left auto joint कैसा करता है देखते हैं इसलिए अभी select किया हमें देखिए अभी पूरा left table का पूरा data आ लिया हमें और right table से क्या-क्या माच हुआ हुआ ही आया मतलब ओ टेबल का ही मत देखो यह match नहीं हुआ तो भी है यहां left table का पूरा data आ लिया हमको यह है left join होता है अभी हमें क्या करते हैं right join किया तो अभी हमों क्या-क्या माच हुआ टेन रोस तो माच हो गया यह और उसके बाद हमें department नहीं में यह रहा right join मतलब right table का पूरा data आ गया हमको left join में क्या उसका matching नहीं है तो null values यह रहा right join और हमें full join चाहिए तो पूरा मतलब 12 plus 2 14 14 व्लोस हमको output आता है देखो अभी देखो फुल राइट में देखो यह 10 तो मैचिंग का हुआ और यह दोनों तो left join का यह दोनों right join पूरा मतलब पूरा join पूरा table का data join करने के लिए full join करता है यह रहा joints के लिए ऐसा के सबता आज के लिए क्या देखा हमें inner join देखा left join देखा right join देखा यह रहा आज के लिए दन्यवाद करी देखा यह होँ मैचिंग तो अյाद honest इन्यवार का यह दो सबता है 10 तो